हाल ही में जापान में नए सम्राट नारोहितो का औपचारिक रूप से जापान के 126वें सम्राट के बतौर राजतिलक हुआ। उनके पिता सम्राट अकिहितो ने अपनी राजगद्दी क्राइसैंथिमम थ्रोन बेटे नारोहितो को सौंप दिया। सम्राट नारोहितो ने राष्ट्र के नाम अपने पहले संबोधन में विश्व की खुशहाली और शांति की उम्मीद जताई। इंपीरियल पैलेस में आयोजित पारंपरिक रीति-रिवाजों के बीच नारोहितो की ताजपोशी हुई और उन्हें जापान के शाही खजाने की चाबी सौंपी गई। नारोहितो के राजसिंहासन पर बैठने के साथ ही जापान अब एक नए युग में प्रवेश कर गया है। जापान में पुराने राजा के साथ ही उस युग को समाप्त मान लिया जाता है और नए राजा के साथ एक नया युग शुरू होता है। इसलिए सत्ता परिवर्तन के इस मौके पर जापान में नए युग रेइवा की शुरुआत की घोषणा की गई है, जो नारोहितो के शासनकाल तक चलेगा। जापान में राजा के पास कोई राजनीतिक शक्ति नहीं होती है, लेकिन वो एक राष्ट्रीय प्रतीक के तौर पर देखे जाते हैं। ताजपोशी के दौरान उनसठ वर्षीय नए सम्राट नारोहितो को राज परिवार की ताकत के प्रतीक राजसी तलवार और मूल्यवान आभूषण सौंपे गए। पारंपरिक पोशाक में सम्राट अकिहितो ने सबसे पहले शाही परिवार की कुलदेवी अमेतरासु के मंदिर में पद छोड़ने की सूचना देने की परंपरा का पालन किया। जापान का पूरा शाही परिवार, प्रधानमंत्री शिंजो आबे और उनकी कैबिनेट सहित देश के कई शीर्ष अधिकारियों की मौजूदगी में सम्राट अकिहितो के राजगद्दी छोड़ने का औपचारिक ऐलान किया गया। करीब 200 सालों के जापानी राजघराने के इतिहास में सम्राट अकिहितो ऐसे पहले राजा हैं जिन्होंने अपनी इच्छा से राजगद्दी छोड़ दिया। पचासी वर्षीय अकिहितो ने स्वास्थ्य कारणों से राजगद्दी छोड़ी है। 2016 में सम्राट अकिहितो ने देश के नाम एक खास संबोधन में इस बात की आशंका व्यक्त की थी कि वो बढ़ती उम्र के कारण राजा के कर्तव्यों के प्रति न्याय नहीं कर पाएंगे। इसके एक साल बाद 2017 में जापान की संसद ने एक खास कानून बनाकर उन्हें राजगद्दी छोड़ने की इजाजत दी। 30 सालों तक जापान के सम्राट रहे अकिहितो ने उन्नीस सौ नवासी में राजगद्दी संभाली थी। सम्राट अकिहितो के बड़े बेटे उनसठ वर्षीय नारुहितो की शिक्षा ऑक्सफोर्ड में हुई है। उन्हें 28 साल की उम्र में युवराज घोषित किया गया था। उन्नीस सौ तिरानवे में उनकी पत्नी बनी प्रिंसेस मसाको ओवाडा से उनकी पहली मुलाकात उन्नीस सौ छियासी की एक चाय पार्टी के दौरान हुई थी। नारुहितो और मसाको को सिर्फ एक बेटी है जिनका नाम प्रिंसेस आइको है और वो 18 साल की हैं।
जापान के मौजूदा कानून के तहत वो राजकुमारी होने के कारण राजगद्दी की वारिस नहीं हो सकती हैं, इसलिए नए सम्राट नारोहितो के भाई राजकुमार फुमिहितो राजगद्दी के अगले वारिस होंगे। जापान में राज व्यवस्था के परिवर्तन का यह समय सप्ताह की सालाना छुट्टी का होता है, लेकिन सम्राट के राजगद्दी छोड़ने और नए राजा के राज्याभिषेक के कारण इन्हें 10 दिन का कर दिया गया। जापान के लोगों ने इसे एक त्योहार की तरह मनाया, क्योंकि 30 साल पहले जब सम्राट अकिहितो गद्दी पर बैठे थे तब पूरे जापान में तत्कालीन सम्राट और उनके पिता हिरोहितो की मौत का शोक व्याप्त था। राजगद्दी छोड़ने के बाद अकिहितो को जोको का खिताब दिया जाएगा। यह दुनिया में अकेला ऐसा राजघराना है जो पिछले 2600 साल से लगातार जापान पर शासन करता चला आ रहा है। सम्राट अकिहितो पिछले 200 सालों में राजगद्दी छोड़ने वाले जापान के पहले राजा हैं, लेकिन ऐसा जापान के इतिहास में पहली बार नहीं हुआ है। जापान के राष्ट्रीय प्रसारक एनएचके के अनुसार करीब आधे राजा और रानियों ने 8वीं शताब्दी से 19वीं शताब्दी के दौरान राजगद्दी त्याग दी थी।